omshanti. 26 नवंबर के ईश्वर वरदान आप सबका स्वागत है। परमात्मा चाहते हैं कि हम अपने ऊपर इतना कंट्रोल रखें, और वो भी कैसे रखें, जब हम अपने आदि और अनादि स्वरूप को हम याद रखते हैं और हम जिससे कि हम बंधन मुक्त हो सकते हैं। बंधन बहुत टाइप के होते हैं, ज़्यादातर लोग रिश्तों में अपना बंधन मानते हैं, लेकिन परमात्मा कहते हैं जब हमारे अंदर कोई कमी कमजोरी होती है, जो पांच विकार हैं वो हमारे लिए ही बंधन है, जो हमें तंग करते हैं। किसी से ईर्ष्या हो जाना, कोई दूसरा व्यक्ति जो भी कर रहा हो, लेकिन हमें ईर्ष्या होना मतलब कि हम अपने आप के बारे में नहीं सोच रहे, हम औरों के बारे में सोच रहे हैं, तो ये एक बंधन हो जाता है, उसमें हम फंस जाते हैं और जिस कारण से हम गलत कर्म करना शुरू करते हैं उस ईर्ष्या को हम पूर्ति करने के लिए। तो परमात्मा कहते हैं अपने आदि अनादि रूप की स्मृति द्वारा, आदि में हम कौन थे? देवी देवता। अनादि में हम बिंदु प्रकाश अशरीरी थे, बिना शरीर के। तो हमारा ना नाम था, ना जात, ना पात, ना धर्म, ना कुछ था हमारा। तो आदि अनादि स्वरूप की स्मृति द्वारा सर्व बंधनों को समाप्त करने वाले बंधन मुक्त स्वतंत्र भवा। आत्मा का आदि अनादि स्वरूप स्वतंत्र है, मालिक है। ये तो पीछे परतंत्र बनी है। कब? द्वापर से, जब हम विकारों में गिरे। इसलिए अपने आदि और अनादि स्वरूप को स्मृति में रख बंधन मुक्त बनो कि मैं आदि में मैं देवी देवता थी, मेरे अंदर ना काम वासना, ना क्रोध, ना लोभ, ना मोह, ना अहंकार होना चाहिए, क्योंकि मैं ऑलरेडी फ्रीडम में थी, स्वतंत्र थी इन चीज़ों से। इसलिए बाबा कहते हैं इसको स्मृति में रख बंधन मुक्त बनो। मन का भी बंधन ना हो, कि मन से भी क्रोध या लोभ या अहंकार ना हो। मुख से तो निकल गया, लेकिन मन में ये चीज़ें ना आए, उधर तक पहुंचना है हमें। अगर मन का भी बंधन होगा तो वह बंधन और बंधनों को ले आएगा। बंधन मुक्त अर्थात राजा, स्वराज्य अधिकारी, कि मेरा कंट्रोल है कि मेरी आंखें क्या देखेंगी, मेरा मुख क्या बोलेगा, मेरे कान क्या सुनेंगे, मैं कहाँ जाऊँगा, क्या खाऊंगा, क्या पीऊँगा। ऐसे बंधन मुक्त स्वतंत्र आत्माएं ही पास विद ऑनर बनेंगी, अर्थात फर्स्ट डिवीजन में आएंगी। किसकी नज़र में? परमात्मा की नज़र में। और जिनका स्वयं के ऊपर कंट्रोल नहीं होगा वो स्वराज्य अधिकारी नहीं होंगी। तो सतयुग में तो राज्य चलता है, सतयुग में देवी देवताओं का राज्य होता है, तो वहाँ पर जिसका स्व के ऊपर राज्य नहीं होगा वो औरों को कैसे गाइड करेगा, मतलब वो राजा रानी कैसे बनेगा, क्योंकि प्रजा को गाइड करने वाला तो राजा रानी होना चाहिए। इसलिए परमात्मा कहते हैं कि अपने ऊपर कंट्रोल रखो और बंधन मुक्त बनो कमी कमजोरियों से, जो कि सिखाया था brahmakumaris इसमें हर दिन। omshanti इसके साथ।